हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी और आज हम सीखेंगे स्लीव का बहुत ही सिंपल और आसान डिज़ाइन। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर अपने साइज़ के हिसाब से मैंने स्लीव को यानी बाजू को कट कर लिया है। मेन कपड़े की भी कटिंग कर ली है और अस्तर की भी। तो आपको भी जितना लंबा बाजू चाहिए अपने साइज़ के हिसाब से, अपने ब्लाउज के साइज़ के हिसाब से कट करना है। साढ़े नौ इंच यहाँ पे हम बाजू की लंबाई लिए हैं और यहाँ पे इसका चौड़ाई हम लिए हैं नौ इंच, क्योंकि छत्तीस साइज चेस्ट का स्लीव है। साढ़े तीन इंच डाउन करके इसको कट कर लिए हैं। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मोहरी साढ़े पाँच इंच रेडी रखना है, तो यहाँ पे साढ़े पाँच इंच तो रेडी रहेगा, बाकी दो इंच साइड में मार्जिन ले लेंगे। तो आप जिस तरह से मार्जिन लेते हैं आप अपने हिसाब से ले लीजिएगा। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, चार को और दो पीस कट करेंगे। एक पीस तीन इंच लंबाई चौड़ाई में होगा। देखिए कुछ इस तरह से इसको ट्रायंगल में फोल्ड करेंगे। यहाँ पे कपड़ा काफ़ी लूज था, इसकी वजह से इसके अंदर मैं पेपर पेस्टिंग यूज़ की हूँ। आप टाइट कपड़े का बना रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, सिंपल ऐसे भी बना सकते हो। ट्रायंगल में फोल्ड करने के बाद से ना दूसरा पीस लेंगे और यहाँ पे देखिए इसको बराबर कर लेंगे। ये वाला पीस हम ढाई इंच लंबाई चौड़ाई में ले रहे हैं। और देखिए एक किनारे से आपको उंगली की मदद से देखिए कुछ इस तरह से जब एकदम अच्छे से गोलाई आ जाए उस पर गोलाई देते हुए देखिए कुछ इस तरह से डिज़ाइन को बनाना है। और चारों तरफ से कपड़े को खींचते हुए पकड़ेंगे तो बहुत ही अच्छे से डिज़ाइन आपका बन जाएगा। और बिल्कुल यहाँ पे इसके सेंटर में रख के स्टिच कर लेंगे। तो एक पीस यहाँ पर हमारा रेडी हो गया है। एक्स्ट्रे कपड़े को नीचे से बराबर कर लेंगे और पूरे पीस को सेम इसी तरह से आपको रेडी करना है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, साइड से तीन इंच छोड़ते हुए डिज़ाइन को नीचे के साइड रख के स्टिच करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेन कपड़े में ना जो बाजू का मोहरी है यहाँ पे पाइपिंग करके रेडी हुआ है पहले से ही। अगर आप में इसका जो मोहरी है नहीं रेडी है तो आप यहाँ पे तुरपाई पट्टी लगा के पहले रेडी कर लें, उसके बाद से डिज़ाइन को नीचे के साइड ऐड करें, या फिर अस्तर को पहले सेट कर लें मेन कपड़े के साथ, उसके बाद से आपको तुरपाई पट्टी लगाने के बाद से नीचे के साइड डिज़ाइन ज्वाइंट कर लें। जिस तरह से आपको सुविधा लगे आप कर सकते हैं। यहाँ पे बॉर्डर इसका रेडी है, इसके लिए मैं इसके नीचे की साइड रख के इसको स्टिच कर रही हूँ। अब देखिए इसे उल्टा करेंगे और यहाँ पे जो हमारा कॉटन का पीस है ना उसको आधा इंच फोल्ड कर लेंगे। आधा इंच फोल्ड करने के बाद से ना इसके ऊपर इस तरह से रखेंगे ताकि जो इसका मार्जिन वाला पार्ट है ना अच्छे से ढक जाए। तो इस तरह से दोनों तरफ से बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आती है। देखिए उल्टे साइड भी ना कोई भी एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं दिख रहा है डिजाइन के बाद। अब अस्तर को चारों तरफ आपको स्टिच करके मेन कपड़े के साथ सेट कर लेना है।
यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, चारों तरफ सिलाई लगाने के बाद से सीधा करके इसको चेक कर लेंगे कि कहीं भी फूलन तो नहीं आया है। और बाकी आपको एक्स्ट्रे कपड़े को कट कर लेना है, यानी अस्तर के बाद जो भी आपको कपड़ा दिख रहा है उसको कट करके अच्छे से क्लीन कर लेना है। और यहाँ पे देखिए हमारा स्लीव रेडी हो गया है। अस्तर और मेन कपड़े के साथ सेट होने के बाद से यहाँ पे पेपर पेस्टिंग लेंगे। अगर आपके पास पेपर पेस्टिंग नहीं है तो आप अस्तर के ऊपर कटिंग करके इसे सिलाई लगा करके सिंपली पलट सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे गला पट्टी लगाते हैं ना, उस तरह से आप कॉटन की पट्टी लगा सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे पेपर पेस्टिंग यूज कर रही हूँ। पहले डबल फोल्ड करेंगे। यहाँ पे डबल फोल्ड में, डबल फोल्ड के बाद इसको हम चार भाग में फोल्ड कर लिए हैं। जितना चौड़ा आपका बॉर्डर है, बॉर्डर को छोड़ते हुए मार्क कर लेंगे और ऊपर से बराबर से रखना है आपको। यहाँ पे देखिए दोनों साइड एक एक इंच के पे मार्क करेंगे, सेंटर में भी एक इंच पे मार्क करेंगे। फोल्डेड साइड से आपको एक इंच के दूरी पर एक लाइन बना लेना है। इस चीज़ का आपको ध्यान देना है कि फोल्डेड साइड से आपको लाइन बनाना है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, अब हम आधा इंच के दूरी पर, यानी आधा इंच से थोड़ा सा एक इंच की ही दूरी पर आपको बाहर की साइड भी मार्किंग कर लेनी है। सबसे पहले अंदर की साइड का जो मार्किंग है उसको कट करेंगे और उसके बाद से बाहर की साइड जितना आपको मार्जिन चाहिए उतना आपको कट कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, दोनों बाजू के लिए एक ही साथ कट करेंगे। कॉटन के कपड़े के ऊपर रख के इसको चिपका लेंगे। साइड से इसको फोल्ड करते हुए देखिए इस तरह से किनारे को सेट कर लेंगे। चारों तरफ से आपको सेम आइडिया से फोल्ड करना है। देखिए चारों तरफ से बराबर बराबर से फोल्ड करने के बाद से अभी इसको बिल्कुल बीचों बीच से आपको इस तरह से फोल्ड कर लेना है। देखिए, और ऊपर के साइड एक कट लगा देना है बीचों बीच में। नीचे की साइड देखिए जहाँ भी बीच आए वहाँ पे आपको चौक से निशान बना देना है। अब हम बाजू को लेंगे और बाजू को भी बीच से फोल्ड करने के बाद से ना इसके बिल्कुल बीचों बीच में कट लगा देंगे ऊपर के साइड और नीचे के साइड निशान बना लेंगे। अब देखिए डिजाइन वाले पार्ट का कट और बाजू का कट दोनों एक पर मिला के रखेंगे बिल्कुल सीधे में, और नीचे की साइड भी जो सेंटर मार्किंग है ना दोनों एक पर आना चाहिए। और यहाँ पे बीच में एक पिन लगा लेंगे। यहाँ पे देखिए पिन लगाने के बाद से ना जिस तरह से पेपर पेस्टिंग की कटिंग हुई है ना सेम उसी तरह से आपको यहाँ पे स्टिच कर लेना है बिल्कुल सीधे में और चार कोर में। यहाँ पे अगर बत्तीस साइज तीस साइज के लिए अगर आप ये बाजू बना रहे हैं ना तो जो एक इंच की चौड़ाई पे हम कट किए हैं ना आपको एक इंच में दो पॉइंट कम कर लेना है।
तो देखिए बीच का कपड़ा कट करके निकालेंगे और जहाँ भी कोना है उस वहाँ पे कट लगाएंगे। यहाँ से नौखून से दोनों साइड से इस तरह से फोल्ड करके हल्का प्रेस कर लेंगे और उसके बाद से ना इस पट्टी को हम अंदर की साइड फोल्ड कर लेंगे। यहाँ पे देखिए पट्टी को अंदर की साइड फोल्ड करके इसके ऊपर प्रेस लगा लेंगे। ऊपर की साइड जहाँ भी आपको एक्स्ट्रा लगे उसको बराबर कर लेना है। यहाँ पे साढ़े तीन इंच लंबाई चौड़ाई में चार कोर कपड़ा लेंगे और इसे ट्रायंगल में फोल्ड करेंगे। ट्रायंगल में फोल्ड करने के बाद से ना इसको पहले चारों तरफ से इस तरह से स्टिच कर लेंगे। ये वाला कपड़ा काफ़ी लूज है, इसकी वजह से मुझे चारों तरफ से इसको पहले सिलना पड़ रहा है। उसके बाद से इसको फोल्ड करके देखिए अब उसके बाद से एक और बार फोल्ड करेंगे और इसके किनारे पर सिलाई लगा लेंगे। दूसरा पीस देखिए इस तरह से बना रहे हैं। पहले ट्रायंगल में फोल्ड करना है और उसके बाद से फिर से एक और बार फोल्ड कर लेना है। तो देखिए दो पीस यहाँ पे हमारा रेडी हो गया है और दोनों पीस को देखिए इस तरह से आमने सामने रख के दोनों का जो नोक है ना एक के ऊपर एक को रख के इस तरह से स्टिच कर लेना है। आप इसे सुई धागे से भी टक कर सकते हैं, मैं यहाँ पे मशीन से करके आपको बता रही हूँ। अब देखिए इसी तरह से ना आपको तीन पीस को रेडी कर लेना है और जो भी आपके ब्लाउज में कंट्रास्ट कलर मैच करे उसके कलर का आपको यहाँ पे लेस लगा लेना है। यहाँ पर हमारा एक पीस रेडी हो गया लेस के साथ। अब दूसरा पीस भी सेम आइडिया से तैयार कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स इसी तरह से ना आपको तीनों पीस को तैयार कर लेना है। और अब इसके बीच में मोती टक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए बिल्कुल सेंटर में आपको गोल्डन कलर का मोती टक कर लेना है। यहाँ पे देखिए मोती को आपको अच्छे से टक करना है ताकि पहनने के बाद से निकले ना। इसको दो बार रिपीट कर लेंगे अच्छे से धागे को खींचते हुए। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स मोती लगाने के बाद से ना इसको उल्टे साइड करके अच्छे से गांठ लगा लेंगे ताकि खुले ना। यहाँ पे मैं दो बार गांठ लगा ले रही हूँ और उसके बाद से ना आपको यहाँ से धागे को कट कर लेना है। तो एक पीस यहाँ पे रेडी हो गया है, बाकी इसी तरह से पूरे पीस में आपको मोती लगा लेना है। और मोती लगाने के बाद से अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक पेपर लेंगे और पेपर के ऊपर बिल्कुल सीधे में आपको रखना है, ऊपर से बराबर से मिला के रखना है। और जितना बीच में गैपिंग है ना बिल्कुल उसके हिसाब से आपको चार कोर मार्किंग कर लेनी है।
एक इंच पे हम कटिंग किए थे ना, तो डबल में एक इंच लिए थे, तो इसको खोलेंगे तो दो इंच पे हमारा आएगा चार कोर। देखिए इस तरह से मार्क कर लेना है। यहाँ पे देखिए दो इंच पे आपको एक बार और क्लियर कर लेना है। जितने पर आप डबल फोल्ड में कटिंग किए हैं उसका दो गुना ले लेना है, क्योंकि डबल फोल्ड में कटिंग किए हैं और यहाँ पे हमारा सिंगल आ रहा है। अब देखिए दो इंच का हाफ कर लेंगे यहाँ पे और बिल्कुल बीचों बीच में एक और लाइन बना लेंगे ताकि डिजाइन हमारा बिल्कुल सीधे में ऐड हो। यहाँ पे सीधी लाइन बनाने के बाद से ना अब आपको करना क्या है, पूरे डिजाइन को लेना है और नीचे की साइड से आपको सेट करते जाना है। देखिए इस तरह से एक दूसरे के ऊपर ऐसे रखेंगे और जो इसका मोती लगा हुआ है ना, जो सेंटर वाली लाइन है ना, बिल्कुल उस पर जानी चाहिए। इस तरह से ना आपका डिजाइन बिल्कुल तिरछा नहीं होगा। और जितना आपका जितना लंबा कट हो बाजू का, उसके हिसाब से आपको बीच वाला जो डिजाइन वाला पार्ट है ना उसको तैयार कर लेना है। अगर आप थोड़ा सा लंबा कट बना रहे हो तो चार पीस इस तरह से आपको रेडी करना पड़ेगा। अच्छे से सेट करते हुए सिलाई लगा लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स दूसरे साइड भी ना सिलाई लगाएंगे तो जो किनारे की जो लाइन है ना उससे एक चाप के बाहर ही आपको सिलाई लगानी है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे लास्ट तक सिलाई लगाने के बाद से जो भी एक्स्ट्रा धागा होगा आपको दिख रहा है उसको आपको कट करके क्लीन कर लेना है। और अब हम बाजू को लेंगे और नीचे से अच्छे से मिलाते हुए सेट कर लेंगे। ऊपर के साइड देखिए आधा इंच हमारा, एक आधा से एक इंच बच रहा है, तो आपको आधा इंच छोड़ते हुए बाकी को आपको कट कर लेना है ऊपर से। बाजू ज़्यादा लंबा नहीं रखना है। आपको डिजाइन ऐड करने के बाद से बस आधा इंच आपका ऊपर के साइड होना चाहिए, बस पकड़ के बाजू ब्लाउज में ज्वाइंट करने के लिए। अब देखिए इसी तरह से रख के चार कोर स्टिच कर लेंगे और यहाँ पे हमारा डिजाइन अच्छे से सेट हो गया है। तो फ्रेंड्स देखिए इसका बैक पार्ट का भी वीडियो आपको अगर देखना है तो एंड स्क्रीन पे वाला वीडियो का मैं लिंक आपको दे दूंगी। एंड स्क्रीन पे जो वीडियो आएगा वो इसका बैक पार्ट का वीडियो होगा। बहुत ही सुंदर और फैंसी डिजाइन बनाए हैं हम बैक पार्ट में। और यहाँ पे हमारा बाजू का भी डिजाइन कंप्लीट होता है। पेपर को निकाल लेंगे और इसी तरह से बाजू का दूसरा पीस रेडी कर लेंगे। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करती हूँ समझाने का तरीका पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दें ताकि इसी तरह का आसान वीडियो रोज़ आपको मिलता रहे। और आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। इसका बैक पार्ट का वीडियो जरूर देखिएगा, एंड स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह आपको लिंक मिल जाएगा।